एक जंगल में एक जिराफ रहता था, वह जंगल में सबसे उचा जानवर था, उसकी गर्दन बहुत ही लंबी थी, जिसके कारण वह उचे उचे पेड़ों की पतियां खा सकता था, उसे अपनी उचाई और लंबी गर्दन पर बड़ा खमंड था, जब भी वो मैदानों की घा चरते जानवरों को देखता तो उनका मजा कुड़ाता और उन पर हसता था, एक दिन जंगल में तीन जंगली गाय भोजन की तालास में खूम रहे थी, घुमते घुमते वे उस अस्थान पर पहुँचे जहां जिराफ एक उचे पेड़ के पत्ते खा रहा था, उनका मन भी पेड़ के पत्ते खाने का हुआ, लेकिन उनकी उचाई जिराफ जैसी नहीं थी, नहीं उनकी गर्दन लंबी थी, इसलिए वे जिराफ के पास जाकर बोले, जिराफ भाई, थोड़े पत्ते हमें भी दे दो, हम भी जरा इन पत्तों को चक कर देखें, खमन्डी जिराफ उन्हें दुद्कारते हुए बोला, जिराफ की बात सुनकर जंगली गायों को बड़ा बुरा लगा, वे जिराफ से बोले, जंगल के जानवरों को मिलजुल कर रहना चाहिए, और एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, जिराफ ने कुस्से में कहा, और पेड के पत्ते खाने लगा, तीनों जंगली गायों नीचे मैदान की घास चरने लगे, तभी अचानक वहां एक सेर आ गया, वह दिन भर से भूका था, और बड़े शिकार की तालास में था, उसने जब जिराफ को देखा, तो सोचा, आज इस जिराफ का ही शिकार करूँगा, आज पेड भर कर इसका मांस खाऊंगा, वह जिराफ की तरफ बढ़ने लगा, पास की घास चर रहे जंगली गायों ने जब शेर को देखा, तो भाग कर एक गुफा में छुप गए, पेड के पत्ते खाते जिराफ का ध्यान शेर की तरफ नहीं था, जब सेर जिराफ के पास पहुचा और जोर से दहाडा, तब जिराफ ने उसकी तरफ देखा, डर के मारे उसकी बोलती बंद हो गई, वह मदर की गोहार लगाने लगा, पास की गुफा में छुपे, जंगली भैसों ने उसकी गोहार सुनी, एक गाय बोली, इस घमंडी जिराफ का तो यहीं अज़ाब होना चाहिए, दूसरी गाय बोली, बिल्कुल सही, इसने हमें खाने को पत्ते नहीं दिये थे, उनकी बात सुनकर तीसरी गाय बोली, नहीं भाईयों, हमें उसकी सहायता करनी चाहिए, दोनों गायों को तीसरे गाय की बात समझ में आ गई, तीनों ने जिराफ की सहायता करने का फैशला किया, और गुफा से बाहर निकल कर सेर की तरब पढ़ने लगे, सेर के पास पहुचकर उन्होंने उसे ललका रहा, सामने तीन बलसाली जंगली गाये, देख कश्य डर गया, और वहां से भाग गया, जिराफ की जान में जान आई, उसका घमन तूर चुका था, और वह अपने बेहवार पर पस्ताने लगा, और गायों से चमा मांगने लगा, जंगली गायों ने उसे चमा कर दिया, उस दिन से वे सब मिल जूल कर रहने लगें, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें घमन्ट नहीं करना चाहिए, और हमेशा मिल जूल कर रहना चाहिए, क्यूंकि हम आपस में मिल जूल कर रहेंगे तभी किसी बड़ी मुसीबत का सामना आसानी से कर सकेंगे,